ब्रेकफास्ट रेडी हो रहा है सुबह सुबह मेरे लिए और यहाँ पर जो ना अबू ऑमलेट बना रहे हैं। अबू ऑमलेट में कोई वो नहीं डाला आपने प्याज वगैरह?
प्याज वगैरह।
मैं गर्मा गर्म चाय रेडी कर रहा हूँ। तो अभी
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो पहले इसका बाप जब घर के काम करता था, खाना बनाते रहता था, चाय बनाता था, नाश्ता बनाता था, तब समझ में आता था कि इसकी माँ है ना काम पे जाती है। जाहिर सी बात है इसकी माँ काम पे जाती है, दोनों बेटे लोग काम पे जाते हैं, तो ये जो वकार का बाप है ये घर में रहता है, तो चलो ये खाना बनाता है औरतों की तरह, ये घर के काम करता है। लेकिन अब तो बहू आ गई है भाई, घर में बहू के होते ससुर नाश्ता बना रहा है, ससुर खाना बना रहा है, घर के पूरे काम कर रहा है, तो ये क्या परंपरा है इनके घर में। वैसे तो पूरी दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो कि आदमी घर के काम करते हैं, खाना बनाते हैं और औरतें हैं तो बाहर काम पे जाती है। बहुत कम देखने मिलेंगे, वरना औरत आदमी दोनों भी या तो काम पे जाते हैं या तो फिर आदमी जाता है, औरत घर में रहती है। लेकिन वकार के बाप की तो कहानी ही उल्टी है भाई, ये तो बस शुरू से ही घर के काम करते रहता है, हंडी हिलाते रहता है और इसकी माँ काम पे जाती है। सोचो अब जाहिर सी बात है ये काम पे जाएगा तो कम पैसे लाएगा, माँ जाएंगी तो ज़्यादा लाएंगी ना इसके लिए। ये अलीज़बा को क्यों शादी करके लोग लेके आए, सिर्फ शर्माने के लिए, छिछोरापना करने के लिए। घर के काम नहीं कर रही है, ससुर के हाथ का खा रही है बेशरम। कितनी घटिया है भाई इनके घर की औरतें, एक भी सही नहीं है। क्या परंपरा चल रही है इनके घर के, क्या कायदे कानून है। वाह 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 वाह, औरतें हैं कि खुद को बेच बेच के पैसे कमा रही है, आदमी है कि घर में सांपों की तरह लोड़ लोड़ के अपनी उम्र को बढ़ा रहे, शराब पी रहे, अय्याशियाँ कर रहे, औरतें पेशे खिदमत हो रही है। वाह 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 वाह,
करके।
कितने साल स्पेंड किए गिजरी में?
वो तो जब से शादी हुई है तब से रहे, तकरीबन आठ नहीं दस साल रहे होंगे।
दस साल।
हाँ, दस साल।
मुस्तफ़ा से पूछे कौन सा वाला पहला घर जैसे तुम्हें याद हो, तुम तुम थे ही नहीं इस दुनिया में मेरे ख्याल से। नहीं था ना ये?
<laughs> नहीं ये नहीं था।
नहीं था। <laughs> तो भाई मैं कोई फोर या सिक्स क्लास में था उस टाइम पे और अम्मी के साथ आया था आप लोग घर, और मुझे अच्छे से याद है मैं बोर हो रहा था और जब आप मेरे लिए कोल्ड ड्रिंक लाई थी ना <laughs> बचपन में जब कोल्ड ड्रिंक मिल जाती थी बड़ी बात होती थी उस ज़माने में, तो आप लाई थे।
हाँ हाँ, अच्छा, बहुत टाइम हो गया है उस बात को।
हाँ कोई बहुत, मैं छोटा सा था फोर सिक्स क्लास में।
तो मतलब दस साल वही हो गए, क्योंकि जैसे मेरी शादी हुई थी तो मैं उस घर में आई थी, तो शायद कुछ टाइम बाद ही वहाँ पर आए थे।
नहीं ज़्यादा टाइम हो गया क्योंकि मुस्तफ़ा अगर ट्वेल्व ईयर्स का है तो मतलब आप तेरह चौदह साल हो गए, क्योंकि मुस्तफ़ा नहीं था उस टाइम पे, तो ज़्यादा टाइम हो गया।
ग्यारह। हाँ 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 हाँ, ज़्यादा टाइम हो गया।
हम्म।
ये इतनी हंसी आई है ना पिटारा का ये डायलॉग सुन के इतनी हंसी आई है। बोल रही है दस साल हुए और ये फोर्थ क्लास में था, दस साल उस बात को हो गए, मतलब कि वकार अभी चौदह साल का है। वाह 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 पिटारा। और इसने सोची कि मैं ये बात बोलूँगी तो वकार पीछे सुर में सुर मिलाएगा, लेकिन वकार ही बता रहा है कि उस बात को ही तेरह चौदह साल हो गए।
सोचो आप लोग के पिटारा कितना झूठ बोलती है। बोल रही है दस साल हुए मेरी शादी को। बोलती है शादी के फ़ौरन बाद इधर आ गए थे, फ़ौरन तुम लोग मेरे घर पे आए थे, दस साल तो हो ही गए होंगे। सबकी उम्र, सबकी शादियों के दिन बढ़ते हैं, पिटारा के कम होते जा रहे। बताओ, इसका बेटा ही कम से कम चौदह से पंद्रह साल का है और ये शादी अपनी दस साल की बता रही है। वकार को ये चौदह साल का बताने की कोशिश कर रही है कि दस साल इसको आके हो गए, चार साल का वकार था तो इसके घर पे आया था, टोटल मिला के वकार चौदह साल का है, तो फिर मुस्तफ़ा हो गया बारह साल का, है ना, और तेरी शादी को हो गए दस साल। अरे बस कर पिटारा, कितना झूठ बोलती है, हड़ाहड़ झूठ बोलती है। इतनी गंदी औरत है ना ये, शर्म नाम की चीज़ ही नहीं है इसके अंदर, बेशर्म औरत के अंदर। और आगे की कहानी सुनो आप लोग के मतलब ये औरत कितनी झूठी है, कितना झूठ बोलती है, कैसे गुमराह करती है अपनी ऑडियंस को। आप लोग आगे सुनोगे तो आप लोगों को हैरत होगी कि ये बंदी इतना पैसों को अंगार लगा रही है, इतने पैसों में ये अय्याशियाँ कर रही है, फिर भी ये रो रही है कि मेरे खुद का घर नहीं है। मतलब वकार लोग ने घर ले लिए, हाँ डीडी दल्ले लोग ने घर ले लिए, गाड़ियाँ ले लिए, और भी आगे उन लोग इन्वेस्टमेंट कर दिए, लेकिन पिटारा का खुद का घर नहीं है। सोचने वाली बात है ना। तो आगे आप लोग सुनिए, फिर कहानी पूरी आप लोगों को पता चलेगी ना, आप लोगों का दिल होगा कि इस घटिया औरत का ना मुंह तोड़ देना चाहिए।
घर कैसा लगा?
बहुत प्यारा, बहुत अच्छा लगा।
प्यारे किचन देख के आपको अपने घर की पुराने वाले घर
हाँ, पुराने घर का किचन याद आ गया, उसका कलर ऐसा था ना।
सेम टू सेम।
हाँ, कितनी अच्छी एक्टिंग कर रही है पिटारा, बहुत अच्छी एक्टिंग कर रही है। क्यों तेरे पुराने घर के जैसा किचन क्यों है इधर पे, और तू क्यों इतना खुश हो रही है कि बहुत अच्छा घर है, बहुत अच्छा घर है। पिटारा पब्लिक को सच नहीं बताएंगी कि सच क्या है? पब्लिक को बताना कि क्यों तुझे इनका घर इतना पसंद आया, क्यों तू इतनी तारीफ कर रही है, उनसे ज़्यादा तू क्यों खुश नज़र आ रही है। है हिम्मत बताने की? नहीं है, ठीक है मत बता, हम तो है ना, हम बताएंगे कि तू कितनी बड़ी froud aurat है, कितनी झूठी और मक्कार औरत है, और तेरा खुद का घर नहीं है ना। हम्म, बेचारी फंडिंग चाहिए। हाँ, अपनी जो एजेंट भेजी थी उससे कम फंडिंग हुई है, घटिया औरतों से कम फंडिंग हुई है, अभी और फंडिंग चाहिए पिटारा, झूठी औरत। आप लोग सोचो कि ये जो वकार है, इसका भाई है, इसकी माँ है, क्यों इतना इसके घर पे आते जाते हैं? मतलब रोज एक चक्कर मारना, और इतनी दलाली करना पहले तो नहीं करते थे इन लोग। तकरीबन जब से मुझे लगता है कि ये हाँ बराबर असगर वाला जो इसका काला मुँह की थी ना, ये बात जब से ओपन हुई है ना तब से इन लोगों को ज़्यादा मुँह लगा के रखी है। और उसका हर्जाना, उसका जो बोलते हैं ना, जैसे फल हो गया या क्रेडिट इसने किस तरह से दी है वो देखो आगे।
हाँ ऐसा था उसका, इसको देख के।
चलें चलें।
लेकिन अच्छा है, चलो आप अपने घर पे आके अपने घर का सुख एक अलग होता है कि आप जो चीज़ भी रखोगे, अब ये टेंशन नहीं है कि यहाँ से उठानी है कहीं और जाना है, तो ये तो फिर एक अलग ही सुकून होता
हम्म। अगर जाएंगे
इसके होठ देखे आप लोगों ने किस तरह से कटे पटे होठ है। बेचारा तेरी ये बीमारी कब जाएंगी? तेरी माँ ने तो बोली थी कि तेरा इलाज हो रहा है, तू अच्छी हो जाएंगी, तू कोई भी आदमियों को नोच नोच के नहीं खाएंगी, तो कहाँ इलाज करवा रही है? करवा ले इलाज, करवा ले, जैसे कि तेरी माँ ने बोली थी। अच्छा किसी को अगर पता है तो मैं बताती हूँ, इसकी माँ ने ये बोली थी कि पिटारा को ना हवस की बीमारी है, हम इलाज करवा रहे हैं, तो प्लीज़ इसको है ना छोड़ दिया जाए। किससे? केस से। केस हुआ था ना जो इसके ऊपर, तो उस केस से निकलने के लिए इसकी माँ ने विनतियाँ की थी कि इसको हवस की बीमारी है, हम इलाज करवा रहे हैं, ये अच्छी हो जाएंगी, तो प्लीज़ इसके ऊपर से जो केस है ना वो हटा दिया जाए। ये थी बीमारी की कहानी। से जैसी माँ वैसी बेटी। बेटी है कि कांड पे कांड किए जा रही है, अम्मा है कि उसको छुपाने के लिए झूठ पे झूठ बोले जा रही है। जैसे ही अम्मा के सामने कैमरा आता है तो अम्मा तो बस हड़बड़ा जाती है कि कौन सी एक्टिंग करूं और कौन सी ना करूं, लेकिन बेटी को सुधारने के लिए बिल्कुल भी कोई भी काम करने को अम्मा तैयार नहीं है।
तो वैसे भी अगर नीचे ही जाएंगे, मतलब कि अगर फैमिली जैसे बढ़ेगी।
है। हाँ हाँ बढ़ेगी तो आपकी तो अपनी बिल्डिंग है, तो ये फ्लोर रख लिया कभी कौन सा, तो वो ये तो है कि आपका, हाँ चलो अच्छा है।
हाँ हाँ, मतलब रहेंगे यहीं अब इंशाल्लाह। चलें।
सुनिए आप लोगों ने ये क्लिप, कितने माले की बिल्डिंग है? छह माले की। छठे फ्लोर पे वकार लोग रह रहे हैं। छह माले की बिल्डिंग है जो पूरी की पूरी बिल्डिंग वकार लोग की है। ये कौन कह रहा है? पिटारा। और क्या कह रही है कि आप ही की पूरी बिल्डिंग है, आप जहाँ चाहिए वहाँ पे रह सकते हो। और छठे माले पे वकार लोग रह रहे हैं। सोचो अगर कि हमारी खुद की बिल्डिंग हो तो हम आ, पहले माले पे रहे, हम लोग ग्राउंड फ्लोर पे रहे, छठे पे कौन जाता है रहने। चलो अगर हमारी खुद की बिल्डिंग है तो हम ये क्या इन लोगों ने बहाने बनाए हैं ना कि छठे माले पे हम इसके लिए रह रहे हैं क्योंकि हमें छत चाहिए। तो भाई अगर तुम्हारी खुद की बिल्डिंग है तो छत के ऊपर लॉक करके रखो, पहले माले पे रहो। लेकिन नहीं, छठे पे रह रहे हैं, बहाना ये कि हमें छत है ना यूज़ करना है।
तो सबसे पहले तो ये सोचो कि वकार इन लोगों ने पूरी बिल्डिंग ही बना डाली भाई, और पिटारा का एक घर ना बना अभी तलक, जिसको मिलियन में व्यूज़ आ रहे हैं, जिसका चैनल मिलियन में जाने वाला है, दो दो चैनल है, गोचुआ का भी चैनल है, ये जो मुंह काला करके पैसा कमाती है वो भी पैसे आते हैं, गाड़ियों के जो रेंट है, गाड़ियाँ इसने जो रेंट पे दे के रखी है वहाँ से भी पैसे आते हैं, इतने सारे घर बंगलो सब जगह पे रेंट पे है वो भी पैसे आते हैं, लेकिन पिटारा का खुद का एक घर ना बन सका। वकार इन लोगों की पूरी बिल्डिंग बन गई। सोचो ये बात, सोचो आप लोग। और इतना ही अगर वकार इन लोग कमाते हैं, इतना ही इनके पास पैसा है, तो फिर इन लोग सितारा के पीछे आगे पीछे कुत्ते की तरह धूम क्यों हिलाते हैं? ये भी सोचने वाली बात है नहीं। यहाँ पे तो पिटारा को चाहिए था कि इनके आगे पीछे ऊपर नीचे धूम हिलाते फिरे, जैसे कि पिटारा के पीछे पूरा खानदान धूम हिलाते फिर रहा है। क्यों? क्योंकि पिटारा के पास में नोट है, पिटारा का चैनल है, इसके लिए वो लोग इसके आगे पीछे धूम हिला रहे। लेकिन वकार ही लोगों के पास में इतना पैसा है कि पूरी बिल्डिंग खरीद लिए, पूरी बिल्डिंग बना दी है, और फिर उन लोग पिटारा के पीछे धूम हिलाते फिर रहे। ये बात कुछ हजम नहीं हो रही। जब वकार ही लोग ये मुद्दे में पिटारा के जब रिश्तेदार बन के वाईटी पे आए थे तब इनकी क्या हालत थी आप लोगों ने देखा ही होगा। भूखे नंगे, दिखने में भी चिंदी चोर, कोई ऐसा ना जॉब कर रहे थे, ना इनका घर अच्छा था, ना कुछ था। अब अचानक से इन लोगों ने पूरी बिल्डिंग बना के तीन रूम वाला घर लेके इन लोग छठे माले पे रह रहे हैं और टेरिस इन लोग यूज़ कर रहे हैं। तो भाई सच्चाई ये है कि ये जो बिल्डिंग है ना, ये पिटारा की है, पिटारा ने ये बिल्डिंग बनवाई है। और ये जो कुत्ते की तरह धूम मिलाते फिर रहे हैं ना, इनको बहुत कम रेंट पे इसने तीन कमरों वाला घर दिए रहने के लिए और इनको टेरिस दिए यूज़ करने के लिए, क्योंकि नीचे का दे देंगी, जाहिर सी बात है फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर है ना, इसके अंदर रेंट बहुत अच्छे आते हैं। थर्ड पे जाके रेंट थोड़े कम होते हैं, फिर थोड़े कम होते हैं, क्योंकि लिफ्ट नहीं होती ना बिल्डिंग में, तो जैसे जैसे ऊपर के घर रहते हैं ना वैसे वैसे रेंट कम होते जाता है। तो इसने सबसे जो लास्ट में था ना छठा फ्लोर, वो इसने इन लोगों को भीख में दिए कि तुम लोग रहो और थोड़ा कम रेंट दे देना। तो इसने ये एहसान की है इनके ऊपर। तीन कमरों वाला घर देख के एक कमरों वाले घर के जितना रेंट ले रही है, बाकी के पूरे जो पांच फ्लोर है ना ये देने वाली है सब के सब घर रेंट पे, और उसका रेंट खाएंगी ये। तो अभी समझ में आया आप लोगों को ये सारा ड्रामा?
घर मुबारक, उन लोग से ज़्यादा पिटारा का खुश होना, उन लोगों का कुत्ते की तरह इसके आगे पीछे दुम हिलाना, समझ रहे हो आप लोग। और उसमें से कुछ घर इतने सेल पे भी लगाई है। और आप यकीन करोगे जो घर वकारी लोग जो घर में रह रहे हैं ना, वो घर की कीमत तीन कमरों वाला वो घर है, वो घर की कीमत खाली डेढ़ से पौने दो करोड़ है। छठे माले पे, हाँ, वो खाली डेढ़ से पौने दो करोड़ है। तो सोचो पूरी बिल्डिंग कितने करोड़ की होएगी। एक फ्लोर खाली डेढ़ से दो पौने दो दो करोड़ का है, तो छः माले की इसने बिल्डिंग बनाई है तो वो कितने करोड़ों की बिल्डिंग होगी। और ये झूठी औरत कहती है कि इसका खुद का घर नहीं है। वकार इन लोगों का घर बता के ये दिखा रही है कि ये वकार लोग की बिल्डिंग है, वकार का घर है। क्यों? ताकि इन लोगों को मैंने घर दी हूँ ना, तो इन लोग ये इल्ज़ाम अपने पे ले ले और ऑडियंस को ये जताए कि भाई ये बिल्डिंग हमारी है और इनका मुंह बंद रहे। इतना अच्छा गेम खेल रही है ये। और ये औरत है ना, पैसे बैंक में नहीं रख सकती है, क्योंकि बैंक में रखेंगी तो टैक्स भरना पड़ेगा। चोर ये एक नंबर की है, तो टैक्स तो ये भरेंगी नहीं, इंक्वायरी होएंगी कि इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ों से बचने के लिए ये फटाफट से घर ले लेती है, बिल्डिंगें बना देती है, बंगलो ले लेती है। और ऐसी बिल्डिंग, ये तो अभी छः माले की आप लोगों को बिल्डिंग दिख रही है, अभी तो आप लोगों को जो हीरा ने घर दिखाई थी वो दिख रहा है ना। बाकी ये जो दो घर खाली छोड़ के आई है ना, वो दोनों घर भी इसके है, जो अभी खाली करने वाली है वो भी इसका है। और ऐसे छोटे मोटे घर जैसे कि ये छोड़ के आई है ना, वैसे छोटे मोटे बहुत सारे घर ये ले चुकी है। सबके सब घर रेंट पे चढ़ रहे हैं, चढ़े हुए हैं और अच्छा खासा रेंट आ रहा है। और अभी आप लोग सोचो ये छः माले की जो बिल्डिंग है, इससे इसको कितना रेंट आएगा। और ये फकीरनी बोलती है इसके खुद का घर नहीं है, तो क्लैपिंग तो बनती है। तो ये खबर आप लोगों को पता थी कि ये कितना गेम खेल रही है, ये कितना मतलब दिमाग लगाती है, अपनी प्रॉपर्टी को दूसरे की बता के अपने आप को गरीब शो कर रही है। कितनी घटिया औरत है ये। इसकी माँ छः माला चढ़ के आ गई और बोली मेरे को नहीं पता चला कि मैं छः माला चढ़ गई। जाहिर सी बात है भाई, तेरी बेटी ने घर दिखाने, बिल्डिंग दिखाने लेकर आई है तुझे, तो तुझे कहाँ से पता चलेगा। तू छः माला क्या, तू ऊपर भी चले जाएंगी ना बेबी, बेटी के बोलने से, तो तुझे पता नहीं चलने वाला। इतनी तो तू कोई घटिया औरत है, शर्म नाम की तुम्हारे अंदर चीज़ नहीं है। बेटी लफड़े कर रही है, फ्रॉड कर रही है, अम्मा लगी पड़ी है उसके फ्रॉडों में साथ देने के लिए। शर्म है इनके अंदर? बिल्कुल भी नहीं है। झूठी मक्कार औरत। और अभी तो ऐसे और भी ये बिल्डिंगें चला चढ़ाने वाली है, पता है आप लोगों को।
ये है ना जगह ले लेके रखी है, अब वहाँ पे बिल्डिंगें बनाएंगी, छः माला सात माला। ये जो वकार के वीडियो में इतना कह रही थी ना कि ऐसी बिल्डिंग है कहीं आसपास में, ऐसी बिल्डिंग है आसपास में, तो ये अपनी बिल्डिंग की तारीफ कर रही थी कि देखो मैंने इतनी बड़ी बिल्डिंग बना ली, खुद की ही अंदर, मतलब खुद को ही जताना चाहती थी। लेकिन सच्चाई ये है कि ये बिल्डिंग इसकी है और वकार इन लोगों को इसने सारा के सारा नाम उन लोगों का डाल दी ताकि ये गरीब बनी रहे। कितनी घटिया औरत है ना, कितनी चालबाज है ये। सच में यार, मैंने ऐसी औरत नहीं देखी जो इतने गेम करती है, इतने गेम खेलती है। खैर, आप लोगों को कैसा लगा ये न्यूज़ सुन के ज़रूर कमेंट में बताना, और वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।